Hi friends, I am Mr. Banshidhar Kumar Sharma and welcome you all to my channel Smartbrains 1993। आज के इस वीडियो सेक्शन में हम geometry यानी ज्यामिति की शुरुआत बिल्कुल जीरो से करने वाले। आप चाहे किसी भी मीडियम के स्टूडेंट्स हों, चाहे वो हिंदी मीडियम से पढ़ रहे हों या फिर इंग्लिश मीडियम से पढ़ रहे हों, कोई भी मीडियम है, वो दोनों मीडियम के बच्चे इस वीडियो से बिल्कुल आसानी से सरल शब्दों में समझ सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं कि geometry होता क्या है। geometry यानी ज्यामिति। geometry दो वर्ड से मिलके बना है, जियो प्लस मेट्रॉन। जियो कहने का मतलब अर्थ और मेट्रॉन मतलब मेजरमेंट, यानी पृथ्वी की माप। इस सेक्शन को पढ़ने के बाद हम आसानी से कर सकते हैं। पहले के ज़माना में बाढ़ आया करता था, वो बाढ़ बहुत भयंकर होता था, यानी कच्चा मिट्टी का मकान था, वो मकान भी आपका इधर से चला जाएगा कहीं भी बाढ़ के कारण। अब बताइए कि उस लोकेट आप कैसे कर पाएंगे कि आपका मकान यहाँ था। जब तक जो व्यक्ति geometry नहीं जानता था तो लोकेट नहीं कर पाता था। तो उस समय भी लोग जो पढ़े लिखे थे वो इसका शुरुआत किए कि किस तरह से हम भूभाग को माप सके, पृथ्वी को किस तरह से माप सके, और वही जो शुरुआत किया उन्होंने जो किया उसी को geometry नाम दिया गया, ज्यामिति नाम दिया गया। यानी कि अगर इसे आप पूर्ण रूप से समझ जाते हैं, शुरू से लास्ट तक देख लेंगे, तो आप किसी भी भूभाग को मापना सीख जाएंगे। तो geometry मतलब पृथ्वी की माप, इसकी आवश्यकता जमीन को मापने के लिए है। तो चलिए अब हम geometry का एक एक point स्टार्ट करते हैं।
सबसे फर्स्ट यह point है क्या, यह point है क्या, इतना डिस ये कंफ्यूजन क्रिएट करता है। इतना बड़ा भी खींच दिए तो point, इसको भी point, इसको भी point, इसको भी point. तो एक्चुअल में यह point जो है अनडिफाइंड टर्म, जो हमें नहीं भी दिख रहा है, यानी मैग्नीफाइंग ग्लास से जिसे हम देखेंगे वो भी point, जो मैग्नीफाइंग नहीं बल्कि स्पेशल माइक्रोस्कोप जो आता है उससे जिसको हम देख सकते हैं वो भी point है। यानी इसका कोई लिमिट नहीं है कि कितना रेडियस होना चाहिए, डायमीटर होना, ऐसा कुछ नहीं है। जितना छोटा जिसे आप ना भी देख सकते हैं उसे point कहते हैं। तो geometry में इसी को डिफाइन कर दिया गया कि ये geometrical figure which has no length, no breadth, no height, यानी जिसमें ना लंबाई हो, ना चौड़ाई हो और ना ही मोटाई हो, वो फिगर कहलाएगा आपका point. हिंदी में वैसी ज्यामितीय आकृति जिसका न लंबाई हो, न चौड़ाई हो और न ऊंचाई हो, बिंदु कहलाता है। यहीं से आपका geometry स्टार्ट होता है, यह point से। तो अब आप point समझ चुके होंगे। अब चलिए आगे समझते हैं line को। इसको कोई कोई बुक line से चलता है, कोई line segment से चलता है, आप दोनों तरीके से समझ सकते हैं, ध्यान से देखें। अब देखिए ये जो है बहुत सारा point इस तरह से करीब करीब ला के हम रख देते हैं, बिल्कुल ही बीच में गैप दे रहे हैं आपको समझने के लिए, सिर्फ बिल्कुल नज़दीक नज़दीक रखते हैं। तो ये एक दूसरे के साथ संपर्क में आने के बाद क्या बनाएगा, तो आप कहेंगे कि यह जो है line बनाएगा, यह जो है रेखा बनाएगा। अब ये किसी भी तरह का हो सकता है, जैसे point ऐसे भी ये टच कर सकता है, यानी इस तरह से भी बन सकता है, लेकिन ये बना क्या, तो रेखा। यानी किसी भी समतल के अनंत बिंदुओं का कलेक्शन जो बनाएगा वो कहलाएगा रेखा। अनंत बिंदुओं का कलेक्शन ये जो है इनफाइनाइट point का ये जो लोकस तैयार होगा ये होगा line. ये line दो तरह से हो सकता है। फर्स्ट स्ट्रेट, बिल्कुल सीधा हो तो ये स्ट्रेट line कहलाता है, यानी सरल रेखा कहलाता है। इसे हम स्ट्रेट line कह सकते हैं, स्ट्रेट line या सरल रेखा। और जो line कर्व्ड है, घुमा हुआ है, वक्रित है, इसे हम कहेंगे कर्व्ड line, कर्व्ड line या हिंदी में इसे हम कहेंगे वक्र रेखा, वक्र रेखा। तो किसी भी समतल के लगातार अनंत बिंदुओं का समूह रेखा कहलाता है। यह रेखा दो तरह का होता है, फर्स्ट सरल रेखा और दूसरा वक्र रेखा। चलिए अब आप रेखा समझ चुके तो आप किरण को अब समझें। किरण के लिए एक point फिक्स्ड कर दीजिए, इससे पीछे नहीं बढ़ना है, इसके आगे वाले सारे point का कलेक्शन इनफाइनाइट तक जो एक साथ बनेगा यही होगा आपका किरण। तो इसमें ऐसे भी इसे डिफाइन कर सकते हैं कि when we fix a point in a straight line, एक point को अगर फिक्स कर दें और दूसरे साइड वो इनफाइनाइट तक जा रहा है तो वो कहलाएगा ray, वो कहलाएगा ray यानी किरण। लेकिन अगर दोनों साइड फिक्स कर दे रहे हैं कि ये अब line आगे नहीं जाएगा, इतना ही में ये मूव करेगा, तब ये कहलाएगा line segment यानी रेखा खंड, रेखा का टुकड़ा।
अभी इसे लिखने की बारी आती है, इसे लिखने की बारी आती है कि राइट, इसे लिखेंगे हम कैसे, राइट कैसे करेंगे। तो देखिए कहीं भी point आपको लिखना है, point लिखना है तो कैपिटल लेटर देना होगा, अल्फालेट, अल्फाबेट का कैपिटल लेटर। अगर line देना है तो ये स्मॉल लेटर से रिप्रेजेंट होता है। line को आप, जैसे ये आपका line है, रेखा है, इस पर कोई दो point ले ले, ये point ले लिया और ये point ले लिया। इसे जब रिप्रेजेंट करना होगा, लिखना होगा मैथमेटिक्स में, तो इसे ऐसे हम लिख सकते हैं कि ए बी और ऊपर में line ड्रॉ कर देंगे, छोटा सा line, तो ये इसे हम पढ़ेंगे line ए बी। इसी के जगह पे यदि ये रे हो तो एक point का नाम ए, दूसरे का बी, तो ए बी और इसके ऊपर में रे ड्रॉ कर देंगे, इसे हम पढ़ेंगे रे ए बी। लेकिन जब हम दोनों साइड फिक्स कर दिया point को, तो ये हो गया line segment, ये हो गया line segment. और line segment को लिखने के लिए, रिप्रेजेंट करने के लिए इसके ऊपर एक छोटा सा line segment ड्रॉ कर देते हैं। इसे हम पढ़ेंगे रेखा खंड A B, line segment A B. तो एक तरीका रेखा किरण और रेखा खंड को डिफाइन करने का ये हुआ। अब चलिए दूसरा तरीका से समझते हैं। दूसरे तरीका से भी इसे वो कोई कोई डिफाइन करता है। वो क्या कहता है कि when we join two points, when we join any two points in a plane, then we get a line segment, then we get a line segment. यानी किसी समतल के किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाली line जो है, जिस line से मिलाएंगे वो कहलाएगा line segment, वो कहलाएगा रेखा खंड। और इसी से फिर ऊपर की ओर बढ़ता है उसमें कि जब हम इस रेखा खंड के किसी एक बिंदु को अनंत तक बढ़ाते हैं, किसी एक point को अनंत तक बढ़ाते हैं, तो वो बना रे किरण। लेकिन अगर इसके दोनों point को इनफाइनाइट तक अगर हम इंक्रीज कर दिए, अनंत तक अगर हम बढ़ा दिए, तो ये बन गया line रेखा। अब इसमें कंफ्यूजन कहाँ क्रिएट होगा, तो देखिए अगर आप कहीं किसी को पढ़ा रहे हैं या खुद भी पढ़ रहे हैं तो जल्दबाजी में यह अक्सर देखने के लिए मिलता है कि लोग बोल देता है कि फाइव सेंटीमीटर का एक line ड्रॉ कीजिए, draw a line of five five centimetre.
या पाँच सेंटीमीटर का रेखा खींचो। हिंदी में ही ज़्यादा कंफ्यूजन, इंग्लिश तो लोग ज़्यादा उसको देखते देखते, चूँकि दूसरे का लैंग्वेज है उसको हम लोग एडॉप्ट किए तो कॉपी करते करते ये लगभग सही रह रहा है, लेकिन हिंदी में ज़्यादातर लोग ये बोल देते हैं कि पाँच सेंटीमीटर का रेखा खींचो। क्या यह सही है? नहीं, ये सही नहीं है, क्योंकि रेखा का बतलाया कि इनफाइनाइट लेंथ है। एक्चुअल में इसे हम ड्रॉ नहीं कर सकते हैं, सिर्फ दिखाते हैं कि एरो दे करके कि यही है, नहीं तो इसको जितना बड़ा ले लीजिए आपका सारा कॉपी खत्म हो जाएगा, पूरे दुनिया का कॉपी खत्म हो जाएगा, लेकिन ये रेखा आप नहीं खींच पाएंगे। तो रेखा का अनंत लंबाई होता है, तो ये पाँच सेंटीमीटर कहाँ से आया? तो ये गड़बड़ है। इसी तरह से अगर आप किसी को किरण भी पाँच सेंटीमीटर का खींचने के लिए कहते हैं तो वो भी गड़बड़ है, क्योंकि उसका भी लंबाई अनंत होता है, इनफाइनाइट होता है। तो पाँच सेंटीमीटर का क्या ड्रॉ होगा भाई? तो रेखा खंड। पाँच सेंटीमीटर का क्या ड्रॉ होगा? रेखा खंड। अब चलिए आगे हम समझते हैं एंगल यानी कोण क्या होता है। अब समझते हैं हम सब कोण को। देखिए कोण के बारे में भी दो तरह से इसे हम डिफाइन कर सकते हैं। जैसे कोई एक point है, इस point से यदि दो रे निकलती है, इस point से यदि दो रे निकलती है तो जो ये पूरा फिगर बना, ये पूरा फोटो का नाम है कोण, इस पूरा फोटो का नाम है कोण, पूरा फिगर का नाम है कोण, ना कि सिर्फ इसका। इसका नाम है मेजर ऑफ एन एंगल यानी कोण की माप। तो इस तरह से इसे हम डिफाइन करते हैं कि when two rays emits from a single point, अगर दो रे, दो किरण एक बिंदु से निकलती है तो जो ये पूरा फिगर बना, इसी फिगर का नाम है एंगल यानी कोण। लेकिन इसे हम ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं कि when two rays join at a single point, जब दो रे एक जगह पे आके ज्वाइन करे, एक जगह पे मिल जाए पीछे की ओर बढ़ाने पे, तब जो बना फिगर वो कोण कहलाता है। यानी या तो निकले या आके मिले, दोनों तरीका से इसे हम डिफाइन कर सकते हैं। तो ये पूरा फिगर जो बना, ये फिगर बनता है आपका कोण, और इसे हम कहते हैं कोण की माप। अब इसे रिप्रेजेंट हम कैसे करें, तो ये मान लिए कि ये रे है आपका ओ ए और ये रे है ओ बी, तो इसे आप angle A O B ऐसा भी लिख सकते हैं, या ए ओ बी ऊपर में सिर्फ इस तरह से एंगल ड्रॉ कर सकते हैं, या सिर्फ इंटरनल अगर रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो एंगल ओ से भी। अब इसमें थोड़ा कंफ्यूजन होता है कि एक्सटर्नल भी ओ है, एक्सटर्नल भी हो तो उसके लिए ए ओ बी दे देते हैं कि ये अंदर वाला ही इंटरनल एंगल। तो इस तरह से हम कोण को रिप्रेजेंट करते हैं। अब प्रॉपर्टी किसी का भी यदि चेंज करता है तो प्रॉपर्टी चेंज करता है तो उसका टाइप भी चेंज करता है, यानी अलग-अलग तरह का वो होता है। तो अब इसका भी टाइप क्या-क्या है, तो एक एक करके टाइप डिस्कस करते हैं। ध्यान से देखिएगा, कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं छूटेगा। इस पूरा geometry में आपको लगेगा ही नहीं कि मैं पहली बार पढ़ रहा हूँ, आपको लगेगा ही ऐसा कि नहीं हम पूरा एकदम से आपके लायक ये करके मैं पेश कर दूंगा, आपके लायक बिल्कुल। आप, आप जिस भी सेक्शन से आ रहे हो, इससे कोई लेना देना नहीं कि आप रेगुलर स्टूडेंट हैं, बहुत दिन से नहीं पढ़ रहे हैं। आपकी इच्छा कभी भी जागृत होगी तो आप इस वीडियो को देख लें, और नहीं समझ में आएगा तो फिर कमेंट करके आप चाहिए। ऐसे मेरा पूर्ण विश्वास है कि आपको बिल्कुल समझ में आएगा। तो चलिए अब समझते हैं टाइप्स ऑफ एंगल, कोण के प्रकार, टाइप्स ऑफ एंगल। देखिए एक एक कर चलते हैं। शुरू में जैसे मान लें आप कि एक रे ये है और दूसरा रे भी इसी पे आ गया, यानी दोनों रे एक point से एक ही डायरेक्शन में एक दूसरे पर ओवरलैप होकर जा रहा है, तो ये जो एंगल बनेगा इस एंगल का नाम है Zero angle. इस एंगल का नाम है Zero angle यानी शून्य कोण, Zero angle यानी शून्य कोण। अब इसके बाद यानी शून्य के बाद अगर एंगल को थीटा माने तो थीटा का मान यदि जीरो से बड़ा हो जाए और नब्बे से छोटा हो जाए, यानी कोण का माप एक दो तीन चार eighty nine, eighty nine point five यानी नब्बे से जरा भी छोटा हो जाए तो ये कोण अब कहलाएगा acute angle. यह कोण आपका कहलाएगा acute angle यानी न्यून कोण।
acute angle यानी न्यून कोण। अब चलिए आगे समझते हैं। ये कोण की माप, ये फर्स्ट हो गया Zero angle शून्य कोण, सेकेंड acute angle न्यून कोण। विशेष जिन्हें डिटेल लिखना है वो पाउस करके लिख सकते हैं, क्योंकि बतला तो देता है उतना। अब उसमें जिनको भी लग रहा है कि नहीं और कुछ भी हम लिख सकते हैं तो इसे पाउस करके खुद से लिख लीजिए, क्योंकि लिखने में ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो चलिए अब आगे समझते हैं। फर्स्ट Zero angle शून्य कोण यानी the angle whose measure is zero degree, वैसा कोण जिसका माप जीरो हो, शून्य कोण। The angle whose measure is greater than zero but less than ninety, acute angle न्यून कोण यानी वैसा कोण जिसका माप जीरो से ज़्यादा और नब्बे से कम हो, न्यून कोण कहलाता है। नेक्स्ट चलिए समझते हैं, अगर ये एंगल का माप 90 के इक्वल हो जाए, 90 डिग्री के बराबर हो जाए, तो इस कोण को हम कहेंगे समकोण। इस कोण को हम कहेंगे समकोण, right angle. इसे रिप्रेजेंट करने के लिए सिर्फ इस तरह से लाइन ड्रॉ कर देते हैं, एंगल ड्रॉ कर देते हैं, दो छोटा छोटा line segment ऐसे ड्रॉ कर दिया, बस ये हो गया कि right angle ये। अब नेक्स्ट इसके बाद अगर एंगल का मेजरमेंट 90 से बड़ा, क्योंकि 90 तक तो हो गया, 90 से बड़ा हो जाए और 180 से छोटा हो जाए तो इसे हम सब पढ़ेंगे obtuse angle. इसे हम सब पढ़ेंगे obtuse angle यानी अधिक कोण। अब इसके बाद अगर एंगल का माप 180 के बराबर हो जाए, 180 के बराबर हो जाए, तो इसे हम पढ़ेंगे straight angle. Straight angle यानी सरल कोण, या इसे हम पढ़ेंगे ऋजु कोण। सरल कोण या ऋजु कोण, दोनों कोण इसी को कहा जाता है। अब इसके बाद अगर एंगल का मेजरमेंट 180 से बड़ा हो जाए लेकिन 360 से छोटा हो जाए, मतलब 180 डिग्री से ज़्यादा और 360 डिग्री से कम हो जाए, तो इसे reflex angle या पुनर्युक्त कोण, इसे हम कहेंगे रिफ्लेक्स, reflex angle या पुनर्युक्त कोण। और नेक्स्ट, यदि एंगल कोण की माप 360 के बराबर हो जाए, an angle whose measure is equal to 360 degree, यानी वैसा कोण जिसका माप 360 डिग्री के बराबर हो, यह कहलाएगा complete angle. Complete angle यानी पूर्ण कोण।
पूर्ण कोण। तो चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं। अगर जीरो डिग्री माप है तो शून्य कोण, जीरो से ज़्यादा और नब्बे से कम तो न्यून कोण, अगर नब्बे है तो समकोण, नब्बे से ज़्यादा एक सौ अस्सी से कम तो अधिक कोण, एक सौ अस्सी के बराबर तो सरल कोण, एक सौ अस्सी से ज़्यादा तीन सौ साठ से कम तो पुनर्युक्त और तीन सौ साठ तो पूर्ण कोण। इस तरह से ये एंगल कंप्लीट हो जाता है। डिनोट करने में एक चीज़ ध्यान देना है कि ये Zero angle जो है इसके लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं, लेकिन जब complete angle दर्शाएंगे तो line तो ऐसा ही होगा, लेकिन इस तरह से गोल दर्शाते हैं, यानी एक line तो यही है, एक गोल घूम करके आया। तो complete angle में सिर्फ इसको लगा देते हैं और इसे ऐसे ही छोड़ते हैं। अब कुछ और स्पेशल टाइप ऑफ एंगल है, चलिए उसे हम समझते हैं। चलिए अब हम सब कुछ स्पेशल टाइप ऑफ एंगल की चर्चा कर लेते हैं। ये स्पेशल टाइप ऑफ एंगल का अकेले कोई अस्तित्व नहीं, ये जितने भी एंगल हम सब पढ़ेंगे इनका सिंगल कोई वैल्यू नहीं है, ये पेयर में वर्क करते हैं। तो चलिए समझते हैं पेयर में क्या वर्क करता है। complementary angle पूरक कोण या इसी को अनुपूरक या कोटि पूरक भी कहा जाता है। तो ये कोटि पूरक यानी complementary angle क्या है, तो वैसा दो एंगल जिनका सम 90 के बराबर हो। यदि अल्फा और बीटा दो एंगल हैं और ये दोनों का जोड़ यदि 90 डिग्री के बराबर हो गया तो ये एक दूसरे के कहलाएंगे कॉम्प्लीमेंट। जैसे एग्जाम्पल से ज़्यादा ये क्लियर होगा कि एक 40 डिग्री का कोण है, दूसरा 50 का, दोनों को अगर जोड़ देते हैं आप तो ये बनेगा आपका 90 डिग्री। तो ये दोनों का जोड़ 90 हो गया, तो 40 का पूरक हो गया 50 और 50 का पूरक हो गया 40। इसी तरह से यदि 20 जोड़ 70 90 हो गया तो 20 का पूरक 70 और 70 का पूरक 20 हो गया। सप्लीमेंट्री अब चलिए समझते हैं। सप्लीमेंट्री संपूरक यानी वैसा दो कोण जिनका माप 180 डिग्री के बराबर, वैसा दो कोण जिनका माप 180 डिग्री के बराबर हो वो संपूरक। पूरक या कोटि पूरक में 90 के बराबर और संपूरक में 180 या दो समकोण के बराबर। इसे चलिए समझते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। एक कोण है 80 डिग्री, दूसरा कोण यदि 100 डिग्री, दोनों को जोड़े तो 180 आ गया, तो 80 का संपूरक 100 और 100 का संपूरक 80 हो गया। इसी तरह से यदि एक कोण 90 और दूसरा भी 90, तो 90 का ये संपूरक 90 और इस 90 का भी यही 90, यानी 90 का संपूरक 90 एक लाइन। मान लीजिए एक कोण है 70 डिग्री का और दूसरा 110 डिग्री का है, दोनों का जोड़ 180, तो 70 का संपूरक 110 और 110 का संपूरक 70 हो गए। इस तरह से पूरक और संपूरक अब समझ चुके होंगे आप। अब चलिए समझते हैं adjacent angle यानी आसन्न कोण क्या होता है। तो वैसा दो कोण जिनका वर्टेक्स यानी शीर्ष एक ही हो और इनमें एक भुजा कॉमन हो। जैसे देखिए एक कोण ये हो गया, यहाँ से आके ये बना, और दूसरा कोण ये हो गया, इसमें एक भुजा कॉमन है, वनिष्ठ है, ये भुजा दोनों में और शीर्ष दोनों का कॉमन है, तो ये वाला कोण इस कोण का कहलाएगा adjacent angle, बगल का कोण पड़ोसी या गोतिया। अब चलिए समझते हैं शीर्षाभिमुख कोण। तो दो रेखा एक दूसरे को यदि काट दिया, दो रेखा एक दूसरे को काट दिया एक point पे, तो ये point के अपोजिट में दोनों एंगल है, यानी ये एंगल के अपोजिट में ये उल्टा, इसके अपोजिट में ये है, तो शीर्ष के अभिमुख है, शीर्ष के आमने सामने है, तो यह शीर्षाभिमुख कोण कहलाता है। इंग्लिश में इसे vertically opposite angle बोलते हैं। तो शीर्षाभिमुख कोण। अगला है रैखिक युग्म, linear pair. तो यही adjacent angle में कॉमन लाइन छोड़ करके शेष जो दोनों, सॉरी कॉमन रे छोड़ करके शेष दोनों रे यदि एक लाइन बनाता है तो वो कहलाएगा linear pair. यानी ये इस तरह का एक लाइन बना लिया, ये दोनों रे मिल करके और ये कॉमन, तो इस तरह से ये बना रहा है। अगर नीचे अगर ये लाइन फॉर्म किया जो अनकॉमन साइड है, नॉन कॉमन साइड है, जो कॉमन नहीं है, वनिष्ठ नहीं है, तो ये जो बना ये दोनों रैखिक युग्म कहलाएगा, ये कोण और ये कोण। रैखिक युग्म चूंकि रेखा पर बना है तो रेखा पे 180 का कोण बनता है, तो रैखिक युग्म का जोड़ 180 के बराबर होता है। यही सप्लीमेंट्री वाला, सप्लीमेंट्री में भी 180, रैखिक युग्म में भी, में भी 180। एक गुण और ये एडजेसेंट आसन कोण भी है, यानी आसन कोण और संपूरक कोण दोनों का गुण रैखिक युग्म में सम्मिलित हो गया। तो ये कोण का टाइप है। कुछ और कोण का टाइप है उसके बारे में अगले वीडियो में देखेंगे। जो सबसे ज़्यादा तंग करने वाला वो ट्रांसवर्सल वाला होता है, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल, ये एंगल वो एंगल, और उसके बारे में फिर उसमें हम समझेंगे भी कि ये ऐसा ही क्यों होता है, एक दूसरे के इक्वल क्यों होता है, सम 180 ही क्यों होता है, मतलब पूरा डिटेल से उसे अगले पार्ट में देखेंगे, चूँकि वीडियो अब इसमें लंबा होते जा रहा है। तो शेष समय देने के लिए धन्यवाद। अभी तक आप यदि इस चैनल पे नए हैं तो इस पे सब्सक्राइब जरूर कर ले और नोटिफिकेशन दबा दे। कंटिन्यू इस पे इसी टाइप का वीडियो देते हैं। जितना भी वीडियो एक्चुअल मैथ यानी जो कॉन्सेप्ट डेवलप करता है उस पर प्रयास किया जा रहा है इस चैनल के थ्रू कि आपका कॉन्सेप्ट डेवलप हो, कहीं आपको रटना ना पड़े। तो अगर आप इच्छुक हैं कि नहीं हमें कॉन्सेप्ट से पढ़ना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आ गई तो इसे लाइक करके जाएंगे, क्योंकि आपके लाइक से ही वीडियो आगे फॉरवर्ड होता है। फिर एक बार धन्यवाद।